सबसे पहला जो अपना पॉइंट है कि आपको फर्स्ट पॉइंट ये ध्यान रखना है कि कभी भी किसी भी एमसी क्वेश्चन में कोई भी पैटर्न फॉलो नहीं करना है। सबसे पहला पॉइंट है कि डोंट फॉलो, ठीक है, डोंट फॉलो एनी पैटर्न। सबसे पहले आप दिमाग में यही रखोगे कि आ, कोई भी ऑप्शन है ऐसा नहीं कि A B C A B C इस तरह के पैटर्न कोई फॉलो नहीं करोगे कभी भी एमसीक्यू में। तो डोंट फॉलो एनी पैटर्न, सबसे पहला आपको प्रिकॉशन यही लेना है, ठीक है। सेकंड पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं। सेकंड पॉइंट आपको इम्पोर्टेंट है बहुत, उसमें क्या ध्यान रखना है, कभी भी आपको ऐसा कोई ऑप्शन मिले जिसमें ऐसा लिखा हो कि ऑल ऑफ एबो, ठीक है, ऑल ऑफ एबो और ऑल ऑफ दीज, इस तरह से कोई भी ऑप्शन आपको दिख जाए तो 95% चांस है अगर आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप इस ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। जिस भी ऑप्शन में दिया हो, ज़्यादातर डी ऑप्शन में इस तरह का बना होगा ऑल ऑफ एबो या फिर ऑल ऑफ दीज. तो सेकेंड आपको तुक्के में पॉइंट में इसको ध्यान रखना है। थर्ड पॉइंट आपको यह ध्यान रखना है, कभी भी आपको ऐसा कोई ऑप्शन मिले कि ऐसा कुछ दिया हो कि ए एंड बी बोथ, ठीक है, ऐसा कुछ मिला हो या फिर आपको दिया हो कहीं ए एंड सी बोथ, ठीक है, इस तरह के option C and D both, इस तरह का कोई भी ऑप्शन आपको दिख जाए तो लगभग चांस है, हाईली चांस है कि वही आपका आंसर करेक्ट है। अगर वो क्वेश्चन नहीं आ रहा है आपको तो आप इस ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। ये दूसरा एंड तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर प्रीवियस ईयर किसी भी एग्ज़ाम का लेंगे तो अगर इस तरह के ऑप्शन हैं तो 100% आपके वही आंसर सही होंगे, ठीक है। तो ये अपना थर्ड पॉइंट हुआ। फोर्थ पॉइंट आपको क्या ध्यान रखना है, फोर्थ पॉइंट में आपको बहुत ही केयरफुल, कभी-कभी क्वेश्चन आपको आता हुआ गलत हो जाता है, क्यों? क्योंकि आप क्वेश्चन का सही से आ, क्वेश्चन को आप रीड नहीं करते हो। तो आपको नेक्स्ट पॉइंट है, कभी भी क्वेश्चन में, ठीक है, केयरफुल रहना है आपको। अगर ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन कुछ बन जाए, ऐसे ट्रू फॉल्स जैसे होता है ना, कोई which are following sentence are true, तो आपको ट्रू सेंटेंस देखना है, बाकी जो तीन ऑप्शन होंगे वो फॉल्स वाले होंगे। तो कभी-कभी क्या होता है, जल्दीबाजी में हम फॉल्स वाले को कोई भी एक ऑप्शन लेके टिक कर देते हैं और बाद में हमें पछतावा होता है कि नहीं ये हमने गलत किया। तो इस बात को बहुत ध्यान रखना है, ट्रू फॉल्स या फिर करेक्ट इनकरेक्ट टाइप के इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं तो उस पर आपको बहुत केयरफुल रहना है। तो क्वेश्चन को आपको रीड करना है, ठीक है, दो बार एटलीस्ट रीड करना है, खासकर इस तरह के क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये अपना फोर्थ पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इस, इस अगर ये आप ध्यान नहीं रखोगे तो आते हुए भी क्वेश्चन कई बार गलत हो जाते हैं और होते हैं, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है। फिफ्थ पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि आपको अगर कोई एक्सट्रीम वैल्यू या फिर कोई डिफरेंट ऑप्शन आपको दिख रहा है तो वो उसको क्या करना है, अवॉइड करना है। That means avoid ठीक है, डिफरेंट वैल्यू, ठीक है, डिफरेंट वैल्यू को आपको अवॉइड करना है। Different value in the sense क्या मतलब, जैसे मान लीजिए A B C and D इस तरह के ऑप्शन है, इसमें आपको दो दिया है, इसमें थ्री दिया है, इसमें फोर दिया, इसमें कहीं आपको ट्वेंटी दे दिया है, तो लगभग आपको ये दिख रहा है लगभग सिमिलरिटी है इन लोगों में, लगभग बहुत ही कम डिफरेंस है। बट ये जो वैल्यू है आपका क्या है, कुछ अलग है, टू डिजिट में है, तो ये थोड़ा सा अलग है। तो अगर आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है और अगर आप तुक्का लगाना चाह रहे हो तो ऐसा नहीं कि सीधे सीधे आप भगवान जी के पास पहुंच जाओ, भगवान, ठीक है, भगवान जी का नाम लेके आप तुक्का लगा रहे हो। आप भगवान जी के पास जाओ, बट उससे पहले आप थोड़ा सा अपना माइंड यूज करो, इस तरह के कॉन्सेप्ट आप उस क्वेश्चन में लगाओ तो हो सकता है आप सही कर सकते हो। ओके, तो ये देखिए डिफरेंट, इसको अवॉइड करो। अब बाकी दो बचे उसमें आपसे कर सकते हो। अब ए बी सी में से कौन सा होता है उसके लिए भी अपना छठा पॉइंट है। तो सिक्स पॉइंट में आपको थोड़ा सा क्या ध्यान रखना है, सिक्स जो अपना पॉइंट है, अगर आपको क्वेश्चन में क्वेश्चन पढ़ लिया और आपको ऑप्शन में कुछ भी नहीं आ रहा है, कुछ भी ऐसा कुछ ट्रिक काम नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है, गो विथ, आप या तो बी ऑप्शन करें या फिर सी ऑप्शन करें, तो ज़्यादातर चांस होते यही ऑप्शन होते हैं। अब यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का चांस है, अगर आपका अलग के ऊपर है, हो सकता है बी सही हो, हो सकता है सी हो, कुछ भी नहीं आ रहा है तो आप एक ऑप्शन तो आपको टिक करना ही पड़ेगा। अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है, और अगर निगेटिव मार्किंग है तो भी आप रिस्क लेना चाह रहे हो तो बी या सी के साथ आप जा सकते हो, हो सकता है वो आपको सही मिले। नेक्स्ट जो पॉइंट है सेवेंथ पॉइंट, सेवेंथ पॉइंट ये थ्योरेटिकल टाइप में क्वेश्चन में होते हैं। अगर आपको ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी या फिर वन टू थ्री फोर ऐसे ऑप्शन हैं, और अगर उस ऑप्शन में से तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो वन वर्ड वाले या स्मॉल छोटे छोटे सेंटेंस वाले हैं, और बाकी एक आपका बड़ा सेंटेंस है कुछ रीज़न टाइप का या कुछ भी हो, तो आप हमेशा लॉन्गेस्ट स्टेटमेंट के साथ जा सकते हैं। तो लगभग चांस है जो लॉन्गेस्ट स्टेटमेंट होगा वही आपका आंसर होगा। अगर इन सब बातों को ध्यान में रख के आप एग्ज़ाम में जाएंगे तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप बिल्कुल सही कर सकते हैं, ठीक है। और इनको ध्यान रखेंगे तो आपका डेफिनेटली है बहुत सारे क्वेश्चन आप एमसीक्यू में सही कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और जितना से ज़्यादा ज़्यादा हो सके उतना अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। Thank you.